यही धर्म है मोक्ष पथगामी, मध्यम मार्ग सरल, पांच अनुशीलन हैं इसके, मानव पालन कर, सत्कर्मों की पूंजी बना ले, प्रेम भाव अविरल, कर्मों को अपना धर्म समझ ले, करना किसी से न छल। ऐसे ही महान विचारधारा से जुड़ जाएं चैनल नंबर 466 UCN Buddha पर। UCN Buddha पर।
जय भीम। मैं Shad Mirza. मैं आशा करती हूँ कि हमारे संविधान के अलग-अलग मूल्यों का से रिलेटेड हम मैं नई जनरेशन का पर्सपेक्टिव आपके सामने मैं रख पाऊँ। इस साल कॉन्स्टिट्यूशन डे पर हमारे संविधान को 72 इयर्स हो रहे हैं और ये जो दिन था 26 नवंबर 1949, भारत के इतिहास का एक बहुत ही महत्वपूर्ण दिन था। एक नज़रिए से देखा जाए तो ये एक रेवोल्यूशन था। भारत के इतिहास में ऐसा पहले कभी नहीं हुआ था कि अलग-अलग ज़ात के लोग बराबर स्तर पर आ गए थे। एक औरत को एक पुरुष जितने ही अधिकार थे। ये शायद ऐसा एक नया दौर के तौर पे आया है। अ, जैसे अगर आप यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज का ही एग्जांपल ले लें, कई सारे वेस्टर्न देशों से पहले इंडिया में सभी सभी अडल्ट्स को मत के अधिकार मिले थे। वैसे कई बार हम कॉन्स्टिट्यूशन को लेकर ये बात करते हैं कि संविधान को लेकर पढ़ें क्या, वैसे ये सही बात भी है क्योंकि अगर 790 आर्टिकल्स है और 12 शेड्यूल्स है तो एक आदमी को कैसे समझेगा ये। और ये बात भी ठीक है कि it is called a lawyer's paradise, क्योंकि इतने सारे अलग-अलग तोड़ मरोड़ मरोड़ के उसके प्रिंसिपल्स अप्लाई किए जाते हैं। तो इस पर क्या इलाज है? एक है कि हम कॉन्स्टिट्यूशन को कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी, संवैधानिक नैतिकता के तरीके से समझें। और संवैधानिक नैतिकता सिर्फ एक सिर्फ सेट ऑफ रूल्स नहीं रहेगी, that is also a set of morality. जो हमारा कौन संविधान है वो सिर्फ हमें लॉज नहीं बताता है, it is not just law of the land. हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के अलग-अलग मूल्य, अलग-अलग प्रिंसिपल्स जो थे हमारे फ्रीडम स्ट्रगल के, वो भी इम्बाइब करता है हमारा कॉन्स्टिट्यूशन। और इसीलिए ये सिर्फ एक लीगल टेक्स्ट नहीं है, ये हमें ला, एक लाइफस्टाइल का आ, की मोरालिटी भी सिखाता है। और ये सिर्फ आ, और ये सिर्फ मैं नहीं कह रही हूँ, सुप्रीम कोर्ट ने Bachan Singh versus state of Punjab में कहा था कि हमारा संविधान एक अनोखा डॉक्यूमेंट है, जो कि है, it is a very unique document. यह सिर्फ एक लीगल टेक्स्ट नहीं है, यह ये ह्यूमन वैल्यूज़, हमारे चेरिश्ड प्रिंसिपल्स और स्पिरिचुअल नॉर्म्स का एक रूप है। यह एक व्यक्ति की गरिमा बनाए रखता है।
हम कई बार संविधान के बारे में बात करते हुए सिर्फ fundamental rights, fundamental duties, directive principles of state policy के बारे में बात करते हैं, पर हम कई बार इस टॉपिक को भूल जाते हैं जो है संवैधानिक नैतिकता और उसके के अलग-अलग आधार जो हमें हमारे व्यक्तिगत जीवन में भी बनाए रखना है। और जिस तरह एक-एक बूंद से सागर बनता है, वैसे ही अगर हर व्यक्ति संवैधानिक नैतिकता को समझकर अपने जीवन में अमल करना शुरू करे तो शायद हम उस हमारा जो देश है वो सच में एक बहुत ही महान देश बन सकता है। कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी पर डॉक्टर Babasaheb Ambedkar कहते हैं कि विभिन्न लोगों के परस्पर विरोधी हितों के बीच इफेक्टिव कोऑर्डिनेशन। अलग-अलग लोग हैं, अलग-अलग स्टेट्स में बटे हुए, अलग-अलग रिलीजन में, अलग-अलग कास्ट में बटे हुए, अलग-अलग भाषाएं बोलते हैं, इनके मत, इनके हित कई बार एक दूसरे के विरोधी हो सकते हैं। They will have conflicting interest. इन सब के बीच इफेक्टिव कोऑर्डिनेशन होना ये एक संवैधानिक नैतिकता का पार्ट है जो सही है। हमारे देश में जो आजकल हम कंटिन्यूसली आइडेंटिटी पॉलिटिक्स चल रहा है, ये Babasaheb Ambedkar का कहना उसी चीज़ को दर्शाता है जिसका उन्हें डर था। और यही चीज़ हमें समझने की ज़रूरत है कि संवैधानिक नैतिकता इस चीज़ पर क्या कहती है। अब ये तो काफ़ी टेक्निकल और कोर्ट्स वाली बातें हो गई। संवैधानिक नैतिकता एक्चुअली क्या है? संवैधानिक नैतिकता समझने के लिए, कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी समझने के लिए सबसे इजी तरीका है प्रियम्बल को समझना, हमारे संविधान की प्रस्तावना को समझना। हम सब जानते हैं कि Babasaheb Ambedkar he is the chief architect of Indian Constitution, पर कई बार हम ये नहीं जानते कि प्रस्तावना या प्रियम्बल उनका एक अनोखा गिफ्ट था to the people of this country. और प्रस्तावना जो है ये एक तरीके से उद्देश्य बताती है हमारे संविधान का, इसीलिए शायद इसे उद्देश्य का भी कहते हैं। तो प्रियम्बल के के चार रोल्स है। प्रियम्बल हमें सोर्स ऑफ अथॉरिटी बताता है, क्योंकि वो शुरू ही होता है we the people of India से। वो ये बताता है कि संविधान कहाँ से आया, संविधान हम इस देश के हम नागरिकों से आया। वो हमें नेचर ऑफ स्टेट भी बताता है, नेचर ऑफ इंडियन स्टेट क्या है। इंडिया जो है वो एक sovereign socialist democratic secular democratic republic है। uh, भले ही सोशलिस्ट और सेक्युलर जो है वो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट में आया, लेकिन ये संवैधानिक नैतिकता के मूल्यों में ऑलरेडी प्रेजेंट था अलग-अलग फंडामेंटल राइट्स के ज़रिए। तो आइए हम इसी नेचर ऑफ इंडियन स्टेट को पहले समझते हैं।
सोवरन, सोवरन का अर्थ ये है कि हम भारत के ऊपर कोई और विदेशी ताकत का हिस्सा कोई प्रभाव नहीं है। भारत खुद के डिसीजंस खुद से ले सकता है, जो 1950 के पहले शायद नहीं था पॉसिबल, क्योंकि when we got independence in 1947 उसके बाद ही हम प्रॉपरली इंडिपेंडेंट हुए and it was in 1950 that we became sovereign. Socialist, हम कई बार कहते हैं कि uh, समाजवादी या socialism is not part of India, लेकिन that is not true. हर जगह का सोशलिज्म अलग है और इंडिया का definition of socialism is different. India एक वेलफेयर स्टेट है और इंडिया में जब हम आगे पढ़ेंगे प्रियम्बल में तो एक सामाजिक न्याय या आर्थिक न्याय, ये एक स्वरूप है इंडिया के सोशलिज्म का। आगे बढ़ते हैं सेक्युलर पे। सेक्युलर धर्मनिरपेक्ष। इंडिया में कोई भी रिलीजन के त, की तरफदार नहीं है भारत की सरकार, इसका यही मतलब है। इंडिया का जो सेक्युलरिज्म है वो वेस्टर्न मॉडल से अलग है। इंडिया में इंडियन स्टेट रिलीजन्स किसी भी रिलीजन को की तरफदारी नहीं करता और यहाँ पे सारे धर्म इक्वल है और ये एक पॉजिटिव टाइप ऑफ सेक्युलरिज्म है, नॉट अ नेगेटिव टाइप जो वेस्टर्न मॉडल्स में होता है। देन डेमोक्रेटिक, लोकतांत्रिक। अभी तक 1950 तक जो भी था वो सब अलग-अलग राजा थे, अलग-अलग, जिस तरह से मैंने ऑलरेडी बताया। तो यहाँ पर every person had a right to elect their leaders. हर व्यक्ति को ये अधिकार था कि वो उन्हीं के एम पीज़ और एम एल एज़ इलेक्ट करें। और वैसे ही हम रिपब्लिक भी हैं, हमारे यहाँ कोई राजा रानी नहीं है जो हेड ऑफ द स्टेट है, हमारे यहाँ प्रेसिडेंट है जिसे इनडायरेक्टली इलेक्ट किया जाता है। तो ये हो गया नेचर ऑफ स्टेट। अब आते हैं ऑब्जेक्टिव्स ऑफ Indian Constitution पे। ये ज़्यादा अधिक महत्वपूर्ण है संवैधानिक नैतिकता या कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी समझने के लिए। तो शुरुआत होती है यहाँ पे justice, which is social, economic and political. Justice जो कि सामाजिक न्याय है, आर्थिक न्याय है और राजनीतिक न्याय भी है। अब सोशल न्याय और इकोनॉमिक न्याय का ये हमें फंडामेंटल राइट्स में मिलता है। आर्टिकल 15, आप अगर उसका थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ क्लॉज देखें तो आपको सोशल जस्टिस वहाँ पर मिलता है। और वैसे ही अगर आप आर्टिकल 15 में सिक्स्थ देखते हैं, इस आर्टिकल 15 क्लॉज 6 देखते हैं, तो आप वहाँ पे इकोनॉमिक जस्टिस, आर्थिक न्याय के भी प्रावधान मिलते हैं आपको, जहाँ पे ये कहा जाता है कि सरकार अलग-अलग जो निचली जाति हैं, एस सीज, एस टीज़ और ओ बी सीज़ और जो आर्थिक, जो इकोनॉमिकली बैकवर्ड लोग हैं उनके लिए एक, उनके लिए बेनिफिशियल सोल्यूशन बना सकती है। तो ये एक आर, ये एक सोशल जस्टिस का तरीका है। Similarly political justice, political justice के प्रावधान हमें वही आर्टिकल 15, 1 एंड 2, जहाँ पे ना ही स्टेट और ना ही कोई व्यक्ति किसी और हम नागरिक के तरफ अन्याय कर सकता है उनके ज़ात, उनके रिलीजन, उनके जेंडर और इन, आ, आ, इन इस बेसिस पे। वैसे ही हमें liberty of thought, expression, belief, faith and worship के प्रावधान मिलते हैं आर्टिकल 19, 21 और 25 में। आर्टिकल 19 हमें freedom of right to freedom provide करता है, which is a fundamental right. और uh, जब हम आर्टिकल 21 के तरफ देखते हैं, which is right of life and personal liberty, तो ये हमें प्रिवेसी का भी राइट देता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा एक्सपैंड हुआ था Maneka Gandhi versus Union of India में। और वैसे ही हमें article 25 freedom of religion and conscience देता है। और अगर हम अभी देखें तो जो अलग-अलग जगह ये एंटी कन्वर्जन लॉज और ये लॉज आते हैं, तो इसमें हम में देखते हैं कि these are against constitutional morality and therefore against constitution. और हमें सिर्फ यहाँ तक के ही नहीं सीमित रखना है। जब हम हमारी बेटियों को दूसरों से शादी करने के लिए मना करते हैं, या हम हमारे बच्चों को एक ही करियर पाथ चुनने के लिए कहते हैं, या फिर हम हमारे बच्चों को अगर वो हमारे रिलीजन पे क्वेश्चन करते हैं तब हम उन्हें रोकते हैं, तो ये हम उनकी लिबर्टी भी इन्फ्रिंज कर रहे हैं। तो जिस तरह से जस्टिस या लिबर्टी अगर हम समझ लें तो आधी कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी तो हम वैसे ही समझ गए हैं, और इसी के साथ में हम हमारे लाइफ को या हमारे आसपास की सोसाइटी के लिए भी एक, एक अलग सोच धा-, अलग सोच विचार की धारा हम बना रहे हैं। उसी तरह से equality of status and opportunity, जो हमारे पूरे राइट टू इक्वालिटी के प्रावधान है, which is article 15, article 14, 15, 16, 17 and 18 और article 21 A which, which provides right to equality देता है। Article 17 which is abolition of, uh, abolition of untouchability. Article 18 which is abolition of uh, titles. देखिए, हम लोग, हम लोग सब जानते हैं कि, uh, कि अनटचेबिलिटी is has been abolished. पर हम एक नई तरीके का uh, uh, जो है स्टेटस पर, इकोनॉमिक स्टेटस पर जो हम लोग एक नई तरीके का डिस्क्रिमिनेशन शुरू किया है हमने, जैसे हमारे मेट्स के साथ या उस वर्ग के लोगों के साथ में हम जिस तरह से बिहेव करते हैं, वो एक नई फॉर्म ऑफ अनटचेबिलिटी का एक तरीका है। वैसे ही हम जब आज भी हम देखते हैं कि अलग-अलग एक्टर्स एक्ट्रेसेस उनके नाम के आगे पद्मश्री प-, ये सब लगाते हैं, that is also illegal as per article 18। पर क्योंकि हम और आप को संवैधानिक नैतिकता समझते नहीं हैं, इसीलिए हम ये सब प्रैक्टिसेस आज भी अपनी लाइफ में कैरी फॉरवर्ड कर रहे हैं। Similarly article 21A which is right to education. इस पैंडेमिक के बीच में हम सब जानते हैं कि कितने बच्चों का वो राइट टू एजुकेशन ख़त्म होने के बराबर है। हाँ, सब चीज़ें अभी ऑनलाइन हो चुकी है, पर कितने बच्चों को वो एक्सेस है? क्या इतने बच्चों के जो लोग अनाथ हुए हैं, क्या वो बच्चों को इक्वल एक्सेस है राइट टू एजुकेशन का? तो ये हम equality of status and opportunity पर कहाँ खड़े होते हैं एक as an individual and as a nation, ये एक सोचने की बात है। फिर आता है फ्रेटर्निटी। फ्रेटर्निटी या बंधुता का जो भाव हमारा प्रस-, हमारे, हमारा जो प्रियम्बल कहता है, ये एक व्यक्ति की गरिमा और इस देश की इंटेग्रिटी और यूनिटी के, आ, के आधार पर रखता है फ्रेटर्निटी वाले प्रिंसिपल को। और सही बात है कि अगर फ्रेटर्निटी नहीं रहेगी तो इस कंट्री में इंटेग्रिटी और यूनिटी नहीं रहेगी। जो हम आज हमारे आसपास देख रहे हैं समाज में, जिस तरह से समाज बट जा रहा है रिलीजन के आधार पे, पॉलिटिकल आइडियोलॉजी के आधार पे, ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी का बेस नहीं हो सकता। जब बांग्लादेश में कुछ होता है तो उसका, आ, उसी का कॉन्सिक्वेंस होता है त्रिपुरा में जो वायलेंस होता है, फिर उसका एक रिज़ल्ट होता है अमरावती में जो वायलेंस होता है, तो कश्मीर में कुछ होता है, दूसरे दूसरे स्टेट्स में उसका इम्पैक्ट होता है। तो क्यों हम हमारे हम नागरिकों को एक अलग वर्ग, अलग पक्षों में बांट रहे हैं? क्यों हम अस वर्सेस देम की आइडियोलॉजी फॉलो कर रहे हैं? क्या ये संवैधानिक नैतिकता के खिलाफ नहीं हो रहा है? और जब हम, जब तक कि हम एक सोशल डेमोक्रेसी या को नहीं जन्म देते, तब तक इकोनॉमिक डेमोक्रेसी और पॉलिटिकल डेमोक्रेसी ये भी हम अचीव नहीं कर पाएंगे। And all these principles, we are, when we are not able to achieve these principles, we are hampering our democracy. और इस सोशल uh, डेमोक्रेसी का एक, uh, एक कोट है डॉक्टर Babasaheb Ambedkar का, डॉक्टर साहब Babasaheb Ambedkar कहते हैं उनके कंक्लूडिंग स्पीच पे ऑन 25 नवंबर 1949 को कि बिना सामाजिक लोकतंत्र के, सोशल डेमोक्रेसी के, राजनैतिक लोकतंत्र नहीं रह सकता। और वह सोशल डेमोक्रेसी को डिफाइन ऐसे करते हैं कि सोशल डेमोक्रेसी एक वे ऑफ लाइफ है जो लिबर्टी, फ्रेटर्निटी और इक्वालिटी को रिकग्नाइज करता है। और उन्होंने ये भी कहा कि लिबर्टी, फ्रेटर्निटी और इक्वालिटी एक होली ट्रिनिटी है, क्योंकि इक्वालिटी के बिना फ्रेटर्निटी और लिबर्टी अधूरे है। वैसे ही जैसे फ्रेटर्निटी के बिना लोगों की स्वतंत्रता और समता कंप्लीट नहीं है। तो इसी के साथ मैं ये कहना चाहूँगी कि हमें फ्रेटर्निटी, ये हमें कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी को कोर्ट रूम्स के डिस्कशन से निकाल के हमारे घरों में लेकर आना है। हम जब तक कि as an individual in principles को हमारी लाइफ में नहीं इम्बाइब करेंगे, तब तक हम अपने आप को एक इंडियन सिटीज़न को प्राउडली नहीं कह पाएंगे। uh, तो मैं इसको एक एनेक्डोट के साथ में एंड करूँगी। मैंने सो गौतम बुद्ध से एक व्यक्ति उनसे पूछते हैं कि धर्म का या प्रिंसिपल का क्या काम है लाइफ में, तो गौतम बुद्ध कहते हैं कि जैसे एक व्यक्ति अगर नदी क्रॉस करना चाहे तो उसे नाव की ज़रूरत है, तो वो नाव बनाता है और उस नदी को क्रॉस करता है और दूसरे किनारे पहुंच जाता है। और दूसरे किनारे पहुंचने के बाद में वो ये सोच सोचता है कि अरे ये नाव तो बहुत काम की है, और वो उसे उठाकर अपने साथ में हर जगह लेकर जाता है। फिर गौतम बुद्ध उस व्यक्ति से पूछते हैं कि क्या तुम्हें लगता है ये उस आदमी ने ठीक किया? तो वो जवाब देता है नहीं, ये तो बड़ी बेवकूफ़ी हो गई कि हर जगह वो नाव लेकर जा रहा है। तो फिर गौ, गौतम बुद्ध जवाब देते हैं कि यही है कि यही ये धर्म नहीं है। धर्म का सिर्फ तब काम होता है जिस तरह से एक नाव हम बनाकर दूसरे किनारे तक के पहुंचते हैं, धर्म का वही काम है या प्रिंसिपल्स का वो काम है। तो ये जो हम अपने लाइफ के साथ में कर रहे हैं कि Babasaheb Ambedkar की तस्वीर लगा देते हैं या हम संविधान का के ऊपर अलग अलग प्रोमिसेस करते हैं, लेकिन उसे हम एक्चुअली हमारे लाइफ में इम्बाइब नहीं कर रहे हमारे प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए, तो तब तक हम एक्चुअली अम्बेडकराइट नहीं कहला सकते। तो बस मैं यही आशा करती हूँ कि हम छोटे छोटे प्रिंसिपल्स हमारी ज़िंदगी में इस संवैधानिक नैतिकता के लेकर आएँ इस आने वाले साल। और आप सबको कॉन्स्टिट्यूशन डे की बहुत बहुत शुभकामनाएं। जय भीम।